Hello everyone, welcome you all. सभी लोगों को राम राम बोलना चाहूँगा, सभी लोगों का Procapital Academy में स्वागत भी करना चाहूँगा। आज ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी मंडे का दिन है। आज मंडे का दिन कुछ ठंडा रहा, बाजार के अंदर कुछ खास चाल नहीं दिखाई दी। बाजार ज़्यादातर समय साइडवेज रहा या थोड़ा सा वीक रहा, ऐसा बोल सकते हैं। अब कल यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी को निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए क्या महत्वपूर्ण लेवल हो सकते हैं, इनके ऊपर आप लोगों के साथ बातचीत करना चाहूँगा मैं। तो चलिए अपने बातचीत को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले निफ्टी के ऊपर चर्चा करते हैं। निफ्टी का चार्ट आपके सामने आ ही चुका है और मैंने यहाँ पर टाइम फ्रेम चुना है वन आवर। जी हाँ, वन आवर कैंडल चार्ट के ऊपर आप लोगों के साथ बातचीत करना चाहूँगा। और सबसे पहले मैं आपका ध्यान इस कैंडल के ऊपर लेकर के आना चाहूँगा जिसको मैंने सर्किल बना करके हाईलाइट किया है। ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी की कैंडल है। ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी की आखिरी कैंडल, ये कैंडल बनी थी तीन बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के तीस मिनट के बीच में। देखिए, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि आखिरी के पंद्रह मिनट का जो प्राइस एक्शन होता है, यानी कि तीन बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के तीस मिनट का जो प्राइस एक्शन होता है, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। मैं इस कैंडल को बेस कैंडल के तौर पर आइडेंटिफाई करता हूँ, यानी कि जब नेक्स्ट डे बाजार ओपन होता है तो हम प्रीवियस डे की जो तीन बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के तीस मिनट की कैंडल होती उससे ही ये समझने का प्रयास करते हैं कि बाज़ार के अंदर तेज़ी है या बाज़ार के अंदर गिरावट है। तो हम पिछले दिन की पंद्रह मिनट की इस कैंडल को बेस बना करके बाज़ार को ट्रेड करने की कोशिश करते हैं। तो आज छब्बीस तारीख है, छब्बीस तारीख से हम एक दिन पीछे आ रहे हैं, तेईस तारीख यानी कि फ्राइडे का दिन, ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी को तीन बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के तीस मिनट की कैंडल, जो कि तेईस फरवरी की बेस कैंडल थी, जिसको मैंने यहाँ पर सर्कल बना करके हाईलाइट किया है। इसके जो हाई और लो का जोन है आप देख सकते हैं, बाईस हज़ार दो सौ तेईस का हाई और बाईस हज़ार एक सौ सत्तासी का लो। ये जो जोन क्रिएट हुआ था ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी को, अगर आप गौर करिए कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी से आज अगर हम छब्बीस फरवरी की बात करें तो छब्बीस फरवरी का पूरा प्राइस एक्शन यहाँ पर आपको जो दिखाई दे रहा है, ये पूरा का पूरा प्राइस एक्शन तेईस फरवरी की कैंडल के नीचे ही हुआ है। यानी कि आज जो प्राइस एक्शन हुआ वो तेईस फरवरी की बेस कैंडल के पूरा का पूरा नीचे ही हमको दिखाई दिया है। और ये अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो अगर आप नोटिस करके चलेंगे तो मुझे लगता है कि आप ज़्यादा बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। अब हम बात करते हैं आज की बेस कैंडल की। ठीक है जी, आज की बेस कैंडल की बात करें तो ये मैंने सर्किल बना करके आज की बेस कैंडल को आइडेंटिफाई कर दिया। आज छब्बीस फरवरी है, छब्बीस फरवरी को हम देखेंगे तीन बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के तीस मिनट क्या लेवल्स हम लोगों को देखने को मिले। मैं ये लेवल्स यहाँ पर नोट डाउन कर देता हूँ और ये लेवल्स मुझको दिखाई दे रहे हैं बाईस हज़ार एक सौ अट्ठाईस से लेकर के बाईस हज़ार एक सौ नौ।
अब हमारे लिए ये जो 26 फरवरी की यानी कि आज की कैंडल है, ये हमारे लिए एक बेस कैंडल के तौर पर काम करेगी और हम इस बात को समझने की कोशिश करेंगे कि जब कल 27 ऑफ फरवरी को बाजार ओपन होगा तो क्या इस बेस कैंडल के ऊपर मूव मिलता है या इस बेस कैंडल के नीचे मूव मिलता है, और उसी को अकॉर्डिंगली हम प्ले करने की कोशिश करेंगे। मान लेते हैं कि आज की जो बेस कैंडल है 22,128 और 22,109, इसके ऊपर कल हमको तेज़ी देखने को मिलती है तो हमारे लिए क्या महत्वपूर्ण लेवल हो सकते हैं। हमारे लिए जो सबसे महत्वपूर्ण जोन होगा वो 22,223 से 22,187 का जोन होगा, ठीक है जी। और अगर 22,223 के ऊपर और हमको तेज़ी मिलती है तो शायद निफ्टी 22,300 तक जाने की कोशिश कर सकता है। अभी बस मैं इतनी ही बात करूंगा, इससे ज़्यादा बात करने की कोई ज़रूरत अभी फ़िलहाल मुझको नहीं दिखाई देती है। मान लेते हैं कि कल बाज़ार के अंदर हमको कमज़ोरी दिखाई देती है और आज की हमारी जो बेस कैंडल है 22,109, इसके नीचे अगर कमज़ोरी आती है, इसके नीचे निफ्टी लुढ़कता है तो हमारे लिए लेवल क्या हो सकता है, उसके लिए भी मैंने यहाँ पर सपोर्ट का जोन आइडेंटिफाई किया है। यहाँ पर आप ब्लू कलर से एक शेडेड जोन देख रहे हैं, ये जोन है 22,078 से लेकर के 22,043, ठीक है जी। और इसके नीचे फिर हमारे लिए जो महत्वपूर्ण लेवल है वो 22,000 का लेवल है। देखिए 22,000 का लेवल मैं एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर ऑब्जर्व कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि 22,000 का लेवल टूटने की गुंजाइश थोड़ी सी कम है, लेकिन बाजार अनसर्टेन है, टूट ही गया तो हम क्या कर लेंगे। 22,000 के नीचे फिर मैं आपका ध्यान इस पर्टिकुलर कैंडल के ऊपर लेकर के आना चाहूँगा, जिसको मैं ब्लू कलर के सर्कल से हाईलाइट कर रहा हूँ। ये आपको एक हैमर जैसी कैंडल बनती हुई दिखाई दे रही है, बहुत ही महत्वपूर्ण हैमर है ये। मैं आपको बताना चाहूँगा ये कैंडल बनी है 22 फरवरी को। जी हाँ, मैं इसके ऊपर पहले भी चर्चा कर चुका हूँ। 22 फरवरी का दिन और इस कैंडल की जो टाइमिंग है, ये टाइमिंग है दस बज के पंद्रह मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के बीच में, ठीक है जी। दस बज के पंद्रह मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के बीच में ये कैंडल बनी है, हैमर जैसी कैंडल बनी है, बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है। और इसके जो लेवल्स हैं आप देख सकते हैं इक्कीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस से इक्कीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर। मैं इस जोन को एक बहुत ही महत्वपूर्ण डिमांड जोन के तौर पर आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि अगर 22,000 का लेवल टूटेगा तो इस बात की काफ़ी अच्छी पॉसिबिलिटी है कि हमको इस डिमांड जोन के अंदर अच्छा सपोर्ट मिलना चाहिए, अच्छी बाइंग निकल करके आना चाहिए और निफ्टी के अंदर हमको शायद रिवर्सल भी देखने को मिले। अभी फ़िलहाल कल के लिए मुझे लगता है कि इतने लेवल्स काफ़ी हैं, बहुत ज़्यादा ऊपर बहुत ज़्यादा नीचे जा कर के बात करने से कोई फ़ायदा नहीं है। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि कोई भी जोन हो, ठीक है जी, यहाँ पर मैं इन सारे लेवल्स को हटा रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर कुछ जोन्स आइडेंटिफाई किए, मैंने ये जोन आइडेंटिफाई किया, मैंने ये जोन आइडेंटिफाई किया, मैंने ये जोन आइडेंटिफाई किया, मैंने ये जोन आइडेंटिफाई किया।
कभी भी किसी जोन को आप वॉच करते हैं तो उस जोन के अंदर प्राइस एक्शन को देखना जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। ये देखना ज़रूरी है कि कैंडल का फॉर्मेशन किस तरह का हो रहा है। ठीक है जी, आपने जोन आइडेंटिफाई किया, जोन के अंदर कैंडल का फॉर्मेशन जो है वो आप देखिए। ये कैंडल का फॉर्मेशन आपको बताएगा कि आपको ट्रेड किस तरह से लेना है और यही हम करने की कोशिश करते हैं। जी हाँ, जो Procapital Academy की लाइव स्ट्रीम है, जो यूट्यूब के माध्यम से मैं आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में जुड़ने की कोशिश करता हूँ, मैं ये समझने का प्रयास करता हूँ और आप लोगों के साथ शेयर भी करता हूँ कि भाई किसी पर्टिकुलर जोन पर, किसी पर्टिकुलर लेवल के ऊपर प्राइस एक्शन क्या है और वहाँ पर किस तरह का ट्रेड बनाया जा सकता है। मैं आपको इनकरेज करूँगा कि आप भी प्रो कैपिटल की लाइव स्ट्रीम से ज़रूर जुड़िए। देखिए, मैं आपको ये भी दिखाना चाहूँगा कि सेंसिबल के ऊपर क्या स्थिति है ओपन इंटरेस्ट की, तो हम लोग निफ्टी का ओपन इंटरेस्ट देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने ओपन इंटरेस्ट का सिनेरियो देखने की कोशिश कर रहा हूँ। हम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी की एक्सपायरी वाली निफ्टी के ओपन इंटरेस्ट को वॉच कर रहे हैं। अगर आप देखिए यहाँ पर ग्रीन कलर का जो आपको बार दिखाई दे रहा है, जिसके माध्यम से पुट साइड के ओपन इंटरेस्ट को वॉच करते हैं, ये बाईस हज़ार का लेवल है। यहाँ पर पुट साइड का काफ़ी स्ट्रॉन्ग ओपन इंटरेस्ट है और हम इस वजह से यहाँ पर एक अच्छे सपोर्ट की उम्मीद कर रहे हैं। इसके ऊपर एक और लेवल है, ये बाईस हज़ार एक सौ का लेवल है। यहाँ पर भी हमें पुट साइड का अच्छा ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पर भी हम सपोर्ट की ही बात करें, लेकिन मैं इस बात को भी ज़रूर एक्नॉलेज करना चाहूँगा कि बाईस हज़ार एक सौ के लेवल के ऊपर पुट साइड और कॉल साइड के ऊपर ओपन इंटरेस्ट में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो बाईस हज़ार एक सौ का लेवल सपोर्ट तो है, लेकिन ये एक वीक सपोर्ट दिखाई दे रहा है। ऊपर की तरफ बाईस हज़ार एक सौ पचास का लेवल है, यहाँ पर हम अभी फ़िलहाल थोड़े से रेजिस्टेंस की स्थिति देख रहे हैं। इसके ऊपर बाईस हज़ार दो सौ का लेवल है। बाईस हज़ार दो सौ का लेवल इस समय एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के तौर पर हम लोगों को दिखाई दे रहा है। बाईस हज़ार दो सौ का लेवल अगर क्रॉस कर पाता है निफ्टी तो मैं बाईस हज़ार दो सौ पचास और इसके ऊपर बाईस हज़ार तीन सौ के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। चले आगे बढ़ते हैं। निफ्टी के बाद अब बैंक निफ्टी के ऊपर चर्चा स्टार्ट करते हैं। बैंक निफ्टी का चार्ट आपके सामने ऑलरेडी आ चुका है और यहाँ पर भी मैंने वन आवर टाइम फ्रेम ही चूज किया है। अपनी बातचीत की शुरुआत मैं इस कैंडल से करना चाहूँगा जिसको सर्कल बना करके हाईलाइट कर रहा हूँ। ये आज ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ फरवरी की कैंडल है और इस कैंडल का टाइम है तीन बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के तीस मिनट, यानी कि पूरे ट्रेडिंग डे के आखिरी पंद्रह मिनट की कैंडल। इस कैंडल को हम एक बेस कैंडल के तौर पर एक्नॉलेज करेंगे। ये बात मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी आपको बताई थी। और इस बेस कैंडल के जो लेवल्स हैं उनको ही बेस बना करके हम आगे आने वाले दिन यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी को ट्रेडिंग डिसीजंस लेने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से हम इस कैंडल के लेवल्स को देख लेते हैं। इस कैंडल के लेवल्स क्या हैं, यहाँ पर देखिए इस कैंडल का जो हाई दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है मुझको चालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे का, ठीक है जी। और इस कैंडल का लो दिखाई दे रहा है मुझको लगभग छियालीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस का। तो ये हमने लेवल आइडेंटिफाई कर लिए। अब मान लेते हैं कि कल बाजार की ओपनिंग होती है और हमको इस जोन से ऊपर की तेज़ी देखने को मिलती है, तो डेफिनेटली हम इस बेस कैंडल से ऊपर की तेज़ी को प्ले करने की कोशिश करेंगे। तो ऊपर के लेवल क्या हो सकते हैं? मेरा ऐसा मानना सबसे महत्वपूर्ण लेवल ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये लेवल है लगभग छियालीस हज़ार आठ सौ के आसपास। नोटिस करिएगा चार्ट के ऊपर आपको छियालीस हज़ार आठ सौ का लेवल काफ़ी महत्वपूर्ण दिखाई देगा और इसके ऊपर एक अनदर लेवल मुझको दिखाई दे रहा है, ये लेवल है लगभग छियालीस हज़ार नौ सौ का। ठीक है जी, छियालीस हज़ार नौ सौ के ऊपर एक पूरा रेजिस्टेंस का जोन है जिसको मैंने यहाँ पर पहले से ही आइडेंटिफाई कर रखा है। आप देख रहे हैं ये रेजिस्टेंस का जोन है जिसको मैं एक सप्लाई जोन के तौर पर भी आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। ठीक है जी, और इसके कोऑर्डिनेट्स हैं फोर्टी सेवन थ्री सिक्स थ्री और नीचे की तरफ forty seven zero eight seven. रफली अगर हम बोलें तो इसको बोल सकते हैं हम सैंतालीस हज़ार चार सौ और सैंतालीस हज़ार सत्तासी को हम बोल सकते हैं फोर्टी सेवन वन डबल ज़ीरो। देखिए इसके बीच में कई और पड़ाव भी होंगे, उनके ऊपर भी हम लोगों को प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा। अगर फोर्टी सेवन वन हंड्रेड से ऊपर की तरफ फोर्टी सेवन फोर हंड्रेड की तरफ चाल दिखाई देगी तो जाहिर सी बात है बीच में forty seven two hundred three hundred का लेवल भी होगा, वहाँ पर भी प्राइस एक्शन देखना ज़रूरी है। देखिए सप्लाई जोन आ, कई दिनों से बैंक निफ्टी के लिए एक हर्डल के तौर पर, एक रेजिस्टेंस के तौर पर काम करता हुआ दिखाई दिया है। अब मान लेते हैं कि हमने ये जो बेस कैंडल आइडेंटिफाई करी है, जहां से हमने आज चर्चा स्टार्ट करी है, देख सकते हैं यहाँ पर ये मैंने बेस कैंडल के लेवल्स पहले से ही यहाँ पर लिख रखे हैं। मान लेते हैं कि कल ट्वेंटी सेवन ऑफ फरवरी को हमें इस बेस कैंडल से नीचे के मूव को देखना पड़ता है, तो हमारे लिए कौन से लेवल महत्वपूर्ण हो सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक डिमांड जोन को आइडेंटिफाई किया है और डिमांड जोन के लेवल आप लोगों के सामने है छियालीस हज़ार चार सौ पचासी से लेकर के छियालीस हज़ार दो सौ छियासठ। ये पूरा का पूरा जो जोन है ये एक बहुत अच्छा डिमांड जोन है। ये डिमांड जोन कहाँ से आया ये भी मैं आपको बताना चाहूँगा। मैं आपको थोड़ा पीछे लेकर के आऊँगा। मैं सर्कल बना करके कैंडल को आइडेंटिफाई कर रहा हूँ, आप भी इस कैंडल को चार्ट के ऊपर ढूंढने की कोशिश करिएगा। सोलह फरवरी को एक डोजी बनी है, ठीक है जी। मैं आपको इस डोजी की टाइमिंग भी बता देता हूँ। ये आ, कैंडल बनी है नौ बज के पंद्रह मिनट से दस बज के पंद्रह मिनट के बीच में। अगर आप गौर करिए तो इस कैंडल के बाद हमको काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिली है, बैंक निफ्टी के अंदर बढ़िया तेज़ी देखने को मिली है और इसी कैंडल के बेसिस के ऊपर मैंने इस डिमांड जोन को आइडेंटिफाई किया है। मुझे ऐसा लगता है कि कल के लिए अभी फ़िलहाल इतने लेवल्स की चर्चा जो है वो काफ़ी है।
अब ये तो चार्ट के ऊपर बातचीत हो गई, जल्दी से ये भी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट की स्थिति क्या है। तो यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट का सिनेरियो आप लोगों के सामने आ चुका है और हम लोग चर्चा को स्टार्ट करते हैं। हम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी को एक्सपायर होने वाली बैंक निफ्टी के ओपन इंटरेस्ट के लेवल्स को समझ रहे हैं। देखिए यहाँ पर आपको जो ग्रीन कलर के बार्स दिखाई दे रहे हैं उनके माध्यम से हम पुट साइड के ओपन इंटरेस्ट को देखते हैं और पुट साइड के ओपन इंटरेस्ट के माध्यम से हम सपोर्ट को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है जी। और यहाँ पर आपको जो रेड कलर के बार्स दिखाई दे रहे हैं उनसे हम कॉल साइड के ऊपर इंटरेस्ट को ऑब्जर्व करते हैं और इसके माध्यम से हम रेजिस्टेंस को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें, ऑब्जर्व करें तो ये आप देख सकते हैं छियालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल है। यहाँ पर पुट साइड का काफ़ी स्ट्रॉन्ग ओपन इंटरेस्ट है, यहाँ पर हम सपोर्ट को ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है जी। और ऊपर की तरफ अगर आप देखिए तो ये फोर्टी सेवन थाउजेंड का लेवल दिखाई दे रहा है। यहाँ पर कॉल साइड का काफ़ी तगड़ा ओपन इंटरेस्ट है और हम इस लेवल को रेजिस्टेंस के तौर पर मार्क कर रहे हैं। काफ़ी बड़ी रेंज है छियालीस हज़ार पाँच सौ से सैंतालीस हज़ार की। अब आप सोच रहे होंगे अरे यार मैंने 500 पॉइंट्स का जोन बता दिया, अब इसके बीच में ट्रेडिंग कैसे की जाए। देखिए यही तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है। हर एक लेवल जो कि इसके बीच में आ रहा है, बीच में तो बहुत सारे लेवल आ रहे हैं, छियालीस हज़ार छः सौ का लेवल भी आ रहा है, बीच में छियालीस हज़ार सात सौ का लेवल भी आ रहा है, बीच में छियालीस हज़ार आठ सौ का लेवल भी है, बीच में छियालीस हज़ार नौ सौ का लेवल भी है। यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट कोई बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है, तो हम इस जोन के अंदर एक्चुअली में फिर से प्राइस एक्शन के बेसिस के ऊपर ही डिसीजन लेंगे। तो प्राइस एक्शन को तो आप बिल्कुल इग्नोर कर ही नहीं सकते हैं। जो लोग प्रो कैपिटल के लाइव स्ट्रीम में जुड़ते हैं उन्हें अच्छी तरह से पता है कि हम ओपन इंटरेस्ट को देखते हैं, लेकिन जो प्रायोरिटी रहती है वो प्राइस एक्शन के बेसिस के ऊपर डिसीजन लेने की रहती है। तो ये कुछ ब्रीफ डिस्कशन आप लोगों के साथ, अपनी बातचीत को मैं यहीं पे ही वाइंड अप करना चाहूँगा। एक बार फिर से सब लोगों को राम राम बोलना चाहूँगा और आ, मैं इनकरेज भी करूँगा आप लोगों को कि आप लोग प्रो कैपिटल की लाइव स्ट्रीम में ज़रूर जुड़ने की कोशिश करिए। फिर से सब लोगों को राम राम।